तो ही गल सामने आई के जी इस वार क्योंके रश्या और युक्रेन दी जड़ी कंक है वो मिडल इस्ट आफ्रीका जा दूसरी यॉर्पियन इवर मार्किट तक नहीं पहुंच सकेगी इंडियन वीट दे जड़े या एक्सपोर्ट दे चांसिस बन दे जा रहे हैं जिनने वड तीजे दे तो और ते डिमेस्टिक मार्किट दे विच एकदम जड़ियां पेट्रॉल दियां कीमता दे वदियां ही वदियां कनक फूड दूजे तीजे वो एकदम शूट अप होया अटे दे और कनक दे पा बहुत उपर चले गए लोग चीका मारन लागे और उन्हों लग करांगे गलोबल फूड स्क्यूर्टी दे चल दे हैं पारत दे उत्ते होना ने हुड़ दबा बनाना शुरू कीता है कि रिवर्स करो बैन नो जड़ा तुसी वीट एक्सपोर्ट दे उत्ते लाया है जो स्री लंकाच हो रहे हैं ये पारत नो जगान लई काफी होना चाही है कि 2014 तो जदो मोदी प्राइम निस्टर बने हैं उन्हाने पारत दे विच फिरकू नफरत फिरकू पड़काट और ओडर जवें के जी मुस्लमान ना दिया बादी इननी के बाद जाएगी ए फलाना ही में हो ए है भी लोकाई तुसी एक डर पैदा कर रहे हो एही हाइपर दा और तौड़कुल मजभी मेजॉर्टी है गी है तुसी उदा इस्तमाल करके लोकान वांड रहे हो ए इदे नार तुसी समाज दा ताना बाणा भी खराब कर रहे हो और इन्हें सब ने एकनॉमिक स्क्यूर्टी नो भी पर बावत कीते हैं इंडिया निरंदर मोदी लेड गोवर्मेट इस अथा पूलिसी तो पुश्टा प्रूरलिस्टिक कांट्री तो पोड़ाइन ने कुल्चर ने लेंगविज ए रिलिजिए ने पार्टी तो एंशोर बीज़पी इवरलस्तिश्टिश्ट्राइश्ट्स वट इस हैपनिन स्री लंका विल हैपन इंडिया इन दे नेक्स फूचर विच शुट बी रिलाइज़ बाइज बाइद रूलर्स एंड देर स्पोर्टर्स दर्श को ब्रीट बात ओड़ा सब्दा पर पूस्वागता है पारते पाकस्तान वेच महंगाई वेच एक दम जड़ाय वादा होया है डालर दे सामने जड़ा रुपईया है वो पूरी तरह लुड करेया है गवांडी देश शिरलंका वेच जिस तरह एक दम एकॉनमी क्लैप्स होया है उसनों वेक दिया इस वाल खड़ा हो चुका है कि कि शिरलंका वांग पारते पाकस्तान दी अकॉनमी मी जड़ी एक लैप्स होन वालता नहीं वादरी एस वर्या पंगल पात करन जा रहे हैं सो असी चामांगे के दोस्ताना इसे तरह हैं बढ़े रहना देखन सुनली और लिखनली तोड़ा साबता पोपो तान वात चीरार स पाकस्तान दोना मुलकां दे हवाले ना अलगाल करिये ते एक रैडिट इमरान खान हकूमत नू जान दा है कि जिते कॉविड दे दौरान पारत दी एकॉनमी उना दा जीडी पी उना दी ग्रोथ उना दी एक्सपोर्ट सारी बुरी तरह उसने मार खा दी लेकन पाकस्तान इमरान खान सरकार दा जे में वाइजली सारे नो हैंडल करना सी सडन लॉक डाउन भी नहीं सी और उदे थले एक्सपोर्ट भी होना दी वदी जीडी पी भी अप गई और प्राग्रेस भी हुई और सब तो वड़ी का जदों होना सी वर्ल्ड हैल्थ और्गनाइजेशन दा डेटा देख दे हैं के दुनिया दे विच डेड़ करोड लोग मारे गए कौविड नाइंटीन दे चल दे हैं जेना तो संतारी लक कले पारद दे विच साना अलमोस्ट वन थर्ड सो उस तो यह अंदाजा लाया जा सकता है के पाकस्तान दी परफॉर्मेंस बहुत वदी ऐस क्राइसिज थोड़ा जा ओवर हुंदा है थे कि मैं उना दे अमरीका दे वड़े वड़े जड़े जाएंट जिना ने वड़ियां कॉर्परेशन जिना उना ने उत्तों इन्वेस्टमेंट भी पूल करनी शुरू की थी लेकन क्योंके पारद दे विच एक इस किसम दा इच संतारी लख लोक मर गे होन ते प्राइम निस्टर जड़ा है ओख लोके यूपी दे विच मुद्धी अधित आना आती पर ठोक रहा हुए कि योगी जी ने बहुत अच्छा काम कोई अकाउंटेबिल्टी ना हुए तो इसे तरह जड़ा जिनुनों कांदे ने ब्रेव फेस ना इंडिया ने पूट कीता है कि ये असी जड़ा है ओव बहुत साड़ी वड़ी एकॉनमी अची हाला उना दी दो टाइट रिलियन डॉलर तो भी काट थले चली गई कि थे ओचीन दे नाड मुकाबला करन दी गल कर दे से पर दूसरा क्राइसिस जिन्हें उपरो थली युकरेन दे उते रूस दे हमरे दे ना आड क्योंके दुनिया दे एकॉनमी ज़क ये औए ऱाइल दा एक वड़ा रोल ए और उस दे नाड ना क्योंके रज़के रशें और युकरेन दो टोंए ऐसे मुल्क ने युकरेन खासता हुरत है उस सारो जिदे के फूड ऊदेश वीट भी है और दूसरी हैं फसलां भी नहीं हूँ एक्सपोर्ट कर दे और उधी वड़ी मार्केट रही है तो जदो यह जांग दे विच सारा कुछ ही उथल पुथल वड़ा काम होया तो फूड भी प्रबावत होया और सब तो वड़ा फिकर जड़ा दुनिया दे विच पार्ट जदों गलोबल फूड क्राइसिस दिगाल होंदी है गलोबल फूड स्क्यूरिटी जड़ा यूएन दावी कंसर्न होंदे के जो ही किते एक पासे जए आयल जड़ा है क्योंके रशिया दे उते सैंक्शन्स लगई है एकनॉमिकल जिना नूं रशिया नहीं नहीं उ निकल के वी सबसेडाइजड ओयल जड़ा सी रशिया दा उना ने खरीदे है पर क्योंके जे तुसी कुल मुडा के पारत दा मॉडल देखो और असी पंजाब दे हवाले ना सानू भी थोड़ा बहुत समझन दा मौका बने है जदो इना ने तेन खेती कानून ले आन दे और पंजाब दे जिस किसम दे अंबानी अडानी दे साइलो और उना दे विच की है उदो समझानी शुरू हुए कि वह इना ने ता बाकी ता साब कुछ प्राइविटाइज करन दे ना था ले अबानी अंडानी पतांजली दे हवाले की तैयर लाइन भी अपनी वेचनवां कार दती रेलवे वी और दूसरा वी के एवन जमीन भी इना दे हवाले करन दी लाइन है और फूड दे उत्ते विउना दा क्योंके जार है मुडलियां लोड़ां ता इनसान दीयां फूड ने फूड तो बिना ता सर्वाइवल नहीं है उदे ता भी इना दा फुल कंट्रोल ए वड़े अंबानी अड़ानी पतांजली कराने दा चलो पंजाब दे सिक्त किसानी ने उदा ता मूम मुड़े है लेकन असी हुन दे पीरियर्ट च देख रहे हैं और एगाल असी दोना मुलकां दे हवाले ने इसलिए कार रहे हैं कि जो हाल स्री लंका दी एकॉनमी दा दूसरी महबूबा मुफ्ती जना ने स्री लंका दे बेस्ट फिर अपनी स्टेटमेंट्स दतियाने के पाई हुत थे एकॉनमी दा उन स्री लंका जवी कि में एक टबर दा पूरा कंट्रोल और राजा पस के उदा प्रा प्रेजडेंट प्राइम निस्टर खजाना मंतरी फ और पहला उनका नो मार्जिनलाइज कीता है तामिलाइन दी परसीक्यूशन जनू यूएन ने जानो साइड मने फिर विदे न उननने मुस्लमान अबादी पावें सिरी लंका साड़े आठ़ ना परसेंट है पर उ क्योंके सिरी लंका दे मुसलमान जड़े ने और कोई इन् तो मुस्लमाना नो टार्गेट किता गया है फिर विदिन हुन एक पास से तुस्सी अपनी ताकत और अपना जफा डाइनेस्टी काइम रखन दे लई नफरत दी पॉलिटिक्स दा सहारा लेंदे उन एक स्टेज तक ता चाल जान दे लेकन इवेंचुली वही होया जो होना सी क इस दे थले फिरे होया कि उना तो एकॉनमी वारी काल हैंडल ही नहीं हुई जे आयल दा जहाज आया भी उना दे कोड़े ना फॉरन एक्सचेंज भी ने सी इता अंदर रहा है उन दो बिलियन रहा गया है उन पांच सो मिलियन रहा गया है नतीजे दे तो और ते लोग दा हुंदा हुंदा है फिर ता लोकां ते ता काबू की होना जो उसी पुखे मार रहे हो तो उनों नजर आ रहा रहा है भी पेट्रॉल भी बंद बिजली भी गई और तो अड़े कोड़ कोश नहीं है नहीं जो और स्री लंका दी एकॉनमी का दे इस माड़े दौर चैस के स देखो उना दे उदे दे ओदे ते हो हमेशा हाइर रहा है स्रीलंका है मंक्सदा गुड कंट्रीज रहे हैं लेकन इसके समन्हें नितीयां ने स्री लंका दा जहाले कार दता है कि वो बिल्कुल जड़ा है जूनों कानदा है तडम कारके थले डिगना होन जो पारदे वी चा और वरो दे दे ना थले अंदर उनी पिक्चर ता सामने नहीं आ रही लेकन एकदम यह सामने आया है जदो ओई गल सामने आई के जी इस वार क्योंके रशिया और युक्रेन दी जड़ी कंक है वो मिडल इस्ट आफरीका जहां दूसरी यॉर्पियन इवर मार्किट तक नहीं पहुंच सकेगी इंडियन वीट दे जड़े एक्सपोर्ट दे चांसिस बन दे जा रहे हैं जिनने वड़े लाले वपारी बढ़ियें जड़े नहीं पैटरनाइज कीता है उन्हां नहीं स्टोर करना शुरू कर देता है तो चार पंज मीने पहला कंक दूजी सारी नतीजे दे तोर ते डिमेस्टिक मार्किट दे विच एकदम जड़ियां पेट्रॉल दियां कीमता दे वदियां ही वदियां कनक फूड दूजे तीजे ओ एकदम शूट अप होया सो पहले हमें उस खबर दी गाल करांगा और आज दे उनना दे मीडिये दी प्रमिनिट खबर है 28% हायर इन एपरिल कंपेर टू मार्च और हून होया है कि अभी जड़ा रुपईया है पारद दा और पाकस्तान तब ऐसी क्राइसिस चोदा भी मैं जिकर करांगा इस विड़े एक डॉलर दे मुकाबले इंडियन रुपी आलमोस्ट 78 रुपईया दे होते आ गया और हूर अधर ले जाया है का हूँ डिजर्व बेंक वाल देख रहे हैं कि पाईए की की ता क्योंकि डॉलर स्ट्रॉंग होया है और इस सारे दे चल दे हैं उन आदा एक हैन है कि पाईए इनी तेजी नार्ल होलसेल प्राइस इंडेक्स इंफलेशन रोज टु ए रेकर्ड हाई ऑफ फिफटीन पॉइंट एट परसेंट इस वेड़े पंदरा पॉइंट आठ परसेंट उदा राइज है और इजड़ा है राइजिंग प्राइस इफ क्रूड फूड प्रोड़क्ट्स कैमिकल्स इस सारे जड़े ने तेरा महीने पिछले तो लगा तारता देना आड़े अब तो अब तो अब जा रहे हैं दा हाई राइट आफ इंफलेशन इन एपरिल वास प्राइमेरली डू तो राइस इन प्राइस अफ मिनरल आइल्स बेसिक मेटल्स क्रूड पेट्रोलियम नेचरल गैस फूड आर्टिकल्स और नान फूड आर्टिकल्स फूड प्रोड़क्ट गैमिकल्स फूड प्रोड़क्ट्स इस सारे हैं कमर्स मिनिस्ट्री दिस स्टेटमिंट कह रही है और इस सारे दे चल दे हैं इवन चाहिन दे विच क्योंकि थोड़ी ज़िए इस नो लए कि अंसर्टिंटी या और फारत जड़ यह इस पासे वाल वाद रहा हैं। दूसरा पक क्योंकि इंडिया ने पहला दा ही देख्या के जी इस्वार साधा मौका है असी वीट चोंजडी होना ने फूड कारपरेशन दूज्या ने अपने स्टोर चे रखी एक्सपोर्ट करांगे जड़ा लाला बाणिया हैं उन्हें पहला ही कंक स्टोर कार लाई होना नों लगा कि इंटरनेशनल मार्केट जड़ा मन मर्जी देपा मच विच्छांगे इन्हें कीता कि डिमेस्टिक लेवल दे उत्ते इकदम आटे दे और कंक दे पा बहुत उपर चले गए लोग चीका मारन लागे और लगया कि पाई अजे हमाचल चोना आ रही हैंने गुजरात चा रह दा कि उसी मन मर्जी ना जो चाओ करो जो में काविट दे चल दे हैं क्योंके पारदे विच कुछ बेसिक मेडिसन जो में पेरसिटा मोल है उद इच बन दी है और जहों ही डिमांड हो दी वदी जदों काविट दा जे पहली वेवाई इंडिया ने पाबंदी लाग दे इसी होर पास्यों उदे दूसरे जिडे उदे चैरड करन वाने कोई भी कैमिकल होन्ठे ने और होन क्योंके जी ईवन दी मीटिंग होन जा रही है आंड वाने पिरियर्ट और पाहरद आनवाने पिरियर्ट जी ट्वटी उनह दा फ्यूचर चेयर मेन भी होए गया है तै गलोबल फूड सक्योर्टी दे चल दे हैं पारत दे उत्ते हुना ने उन दबा बनाना शुरू कीता है कि ये रिवर्स करो बैन नू जड़ा तुसी वीट एक्सपोर्ट दे उत्ते लाया है और इस मामले दे विच इवन यूएस सेक्टरी अफ स्टेट एंटनी बिंकन ने भी जड़ा है ये पारत नू किया है कि ये तो अड़ा कम ठीक नहीं है दा गर्मेंट हैड उनने एक्सपोर्ट दी प्राइबशन कीती है और कि मैं उत्थे ए इनना दा वपारी तब का जनू ए पैटरनाइज कर देने एस स्टेटमेंट पार्ती कसान यूनियन दी है कि दा पार्ती कसान यूनियन लीडिया लीडिंग फार्मर्स आउटफिट है अलेजड देट दा ट्रेडर्स बिगें होल्डिंग वीट सेंसिंग एक्सपोर्ट अपर्चुनिटी इन दा इंटरनेशनल मार्किट एज रशियन एटेक और यूकरियन फॉबरी 24 ग्रिपड दा लेटर्स अगरिक रहे हैं इस दे उते ही जड़ा है दो स्टेटमेंट्स जना दा मैं जिकर कीते हैं पहला मैं महबूबा मुफ्ती जन्हें ट्वीट कीता है और इवन इंडियन मीडिया ने भी ख़ब लाई इवेंट सिरी लंका शुड भी वेक अप कॉल फर इंडिया के पाही जो लंका जो ह 2014 इंडिया इस बिंग विप्ट इंटो ए कॉमिनल फ्रेंजी एंड इमेजन फियर्स इट इस ट्रेडिंग दा सेम पाथ हाइपर नेशनलिजम एंड रिलीजिस मेजरिटेरियनिजम ओल अड़ दा कॉस्ट अफ डिस्रॉप्टिंग सोशल कोहिजन एंड एकनॉमिक स्क्यूर हैं उन्हाने पारदे विच फिरकू नफरत फिरकू पड़काट और ओडर जवें के जी मुस्लमान ना दिया बादी इननी के बाद जाएगी ए फलाना ही में है भी लोकां जी तुसी एक डर पैदा कर रहे हूं के एही हाईपर नेशनलिजम दा और तौडिकूल मजभी मेज कीता है और इही गालर में नो इस गाल दी खुशी भी होई के जे एक पासे पारदे नौर्च कश्मीर च बैठी महबूबा मुफ्ती महसूस कर दी है के भी ए स्री लंका वाड़े रावाल जा रहे ने ते दूसरे पासे साउथ दे विच तमेलाड दे विच थिरू मावलाम सजर्ण ने और उन्हा ने गाल के ये उत्हे दीक रीजिनल पार्टी है कैथल चीफ थोल ये क्योंके ड्रेविडन नेम्स ने उन्हा दे थर ले और उदेच उन्हा ने एक है के प्लूरलिस्टिक इंडिया विल सून विटनेस वट इस नाव हैपनिंग इन स्री लंका जैनल अन्रेस्ट एंड एकोनॉमिक क्राइसिस के ड़ा प्लूरल इंडिया है क्योंके एदा समाजक ताना बाणा है तोड़ जता है हिंदू तविया ने इस श्री लंका दे राए पे आ गया है उन्हा ने कहा कि भी एए इम हशर होएगा इना दावी इफ दा बीजे पी लैड पॉलिसिस उन्हा ने क्या भी जे यही ओ हिंदू हिंदी हिंदोस्तान और एक कलेक्शन ते फराणा है ते फिर इना दावशर सिरी लंका वड़ाई होएगा और उन्हे तब बिलकुल ना लाए इन इंडिया निरंदर मोदी लैड गॉर्मेंट इस आलसो परसुएंग सिमिल फिचर विच उड़ बी रिलाइज़ बाई दा रूलर्स एंड देर स्पोर्टर्स उन्हें क्या भी जो थे वाप पर रहे हैं यह तो आडे नाड़ भी होंड जा रहे हैं और मैं ता अक्सर कबीर साब दा यह स्लो की कोट कर दे हैं कि जो पाड़ोसी के हुआ तू अपने भ नूवी बहुत चंगी तरह हैंडल कीता है अमरान खान साब दी के आददे थले और जानी नुकसान भी बहुत काट होया है लेकर अनफॉर्चनेटली पिछले पीरियर्ट जदों तो हून इनर पार्ट चाल रहा है एक पास से इलेक्शन्स दी मांग गया है दूसरे पास से दे हवाले नर गल हो रही है इस दा नतीज़ा के अनसर्टिंटी है मार्किट दे विच आई एम एफ ने भी हत पिछे खिचे है नमी हकूमत जड़ी बढ़ी होना नू सौदी अरेबिया ज़ा आई एम एफ ज़ा यूए ने भी कोई बहुत जड़ी है ओ कानी पाया है और इ एक राइसिज और होपफुली कुछ ना कुछ पॉजिटिव भी आज एक सुप्रीम कोड़ दा फैसला है पाकस्तान दे उस तो बाद हो सगदा है कि कुछ चीज़ां सौट आउट होन जेना बारे अंसर्टिंटी सी लेकन मैंनो ये लगदा है भी उना दे बड़े स्याने स् दे उना दे वाइज लोक ने टॉक शोज वाड़े जन दुझे ओवी बड़ी बुरी तरह वंड़े जा चुके ने क्योंके साड़ा एक पाकस्तान दे वैल विशर होन दे ना दे मैं बेशक साड़े भी अपने प्रो जा अगेंस्ट बाइज ने लेकिन फिर भी कोशिश हु अग्यों से छोंस्त ने व्याख सिर्लंका वाड़ा था था सड़ा ने का नहीं पाकिस्तान इगेंगे चितना लेकिते हुए सिजनों हेंडल कर लेंदा है उस चो निकल जांदा है और एवी जड़ा इन्शालला सी इस चो भी निकल जांगे चलो एह हूप तो बहुत चंगी काल ला है फेट दे उते बेस्ट है पर जे ग्राउंड दे उते चीजना सिलिप हो रही है हूँ और तुसी उना दा जेड़ा उन उदी रोक थाम दे लही नहीं सिर्फ तुसी एक नुक्ते दे उते ही जेड़ा हूँ सुसाइटी टोटली पॉलराइज होके बैठी हूए तो फिर ए मैं कोट करना चाहूंदा है सार कपूर सिंगोरा ने सिख क कौमा समेदे हान दियां नहीं हूंदी हैं समेदे क्राइसिस दे सामने एक बराबर हल लाके नहीं खलूंदी हैं इतिहास ओ कहने दैसी के बड़ा जाबर है बड़ा जालम है ओ किसे दा लिहाज नहीं करदा है नो मैटर तो अड़ा पास्ट के ना गलोरियस होए तो अड़ा फेत के ना मजबूत हुए पर तो अनू अपनी सर्वाइवल दे लई समेदे हान दा जड़ा होना पेंदा है और उन्हेंने सखानू किया सी के जे तुसी इमें ही रहे बीते दी गलोरी दे विची अपने आपनू कर दे रहे तो फेर सानू इप लेका नहीं होना चाहीदा है के असी भी उससे ही समेदे थपेड़ें दी मार दे विचा सकते हैं और साड़ा भी उही हशर हो सकते है जिड़े उन्हें रिजीम पस्ता होया और मैं था इवन इस्लामिक सिवलाइजेशन दे हवाले ना आ जड़ों बगदादी सिवलाइजेशन दी गालों हुंदी या ते अकसरे क्या जान दे के पाई उद्रों हमला हो रहे है चड़या हो है जानम और उस बगदाद दे विच बैठे हो ना दे उल्मा और दूसरे एड़ेट कर रहे हैं सी कि जड़ा को हुआ है एखलाल है के हराम है हैं सो जार है कि भी इशूता ठीक है मजबी तो और दे होते हैं पर चैलेंज की है तो सिंग फसे किते हुए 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 हु हैं कि पाकिस्टान इस चो निकले पर नफरता कटांन दीले हुए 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 जो साने इस उतने बड़े ला ना मिल दे जा छोते हैं जी पर एक दूट